Hello everyone, good afternoon या फिर कह सकते हैं गुड इवनिंग। ठीक है, तो जैसा आपको पता है मैंने टाइम चेंज कर दिया है। ठीक है, टाइम चेंज करने का थोड़ा सा रीज़न है, मेरा अपना खुद का पर्सनल रीज़न है कि सुबह मैं उतना इफेक्टिव यहाँ पे पढ़ा नहीं पा रहा था। ठीक है, सुबह मैं उतना इफेक्टिव अपना दे नहीं पा रहा था इस टेक्निकल में। ठीक है, तो इसलिए मैंने टाइम चेंज कर दिया है ताकि आपको मैं अपना हंड्रेड परसेंट यहाँ पे दे सकूँ। ठीक है, तो चार बजे आपकी क्लास रहेगी डेली। अब क्रैश कोर्स का आपका टाइम क्या हो गया है, चार बजे का हो गया है। ठीक है, और जो आपकी जो प्रैक्टिस सेशन चलता है, ठीक है, अभी बता देता हूँ टाइमिंग का। तो ये टेलीग्राम चैनल है, आपको पता है, ये बाकी फेसबुक की प्रोफाइल है, आप इसमें ज्वाइन कर सकते हो, मेरे साथ जुड़ सकते हो। तो पावर प्लांट हम लोगों का चल रहा है, आज हमारा लेक्चर टू है। ठीक है, लेक्चर क्या है अभी हमारे पास सेकंड लेक्चर है। और ये आपके पास क्या है, नया टाइम टेबल है। ये आपके पास क्या है, नया टाइम टेबल है। तो देख सकते हो आप कि सुबह नौ बजे है ना, नौ बजे आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की आपके पास जो मैं क्वेश्चंस कराता हूँ वो डिस्कस होंगे। मैंने आज और कल क्यों नहीं लिया, क्योंकि हमने पावर प्लांट में अभी उतना रिवाइज नहीं किया कि क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर पाते। तो एक बार हम लोग क्या कर लेते हैं, आज का सेशन और ले लेते हैं, तो हम फिर अपना कंटिन्यू कर पाएंगे। और साढ़े दस बजे साढ़े दस बजे हमने मैथ की क्लास रखी है। साढ़े दस बजे हमने क्या रखी है, मैथ की क्लास रखी है। ठीक है, तो ये नॉन टेक्निकल बेस्ड है, मतलब क्या है कि जहाँ पे आपका वाइजैक का एग्जाम है, ठीक है, आपका एन एल सी का एग्जाम है, तो जो भी ऐसे एग्जाम होते हैं, ठीक है, जहाँ पे क्या होती है, जैसे सी I L का एग्जाम हुआ था, तो जहाँ पे मैथ्स पूछी जाती है वहाँ पे क्या है, आप इस मैथ को सीख सकते हो। तो ये मैथ सीख लो, आपके लिए फ़ायदेमंद ही है, कोई नुकसान वाली कोई बात नहीं है। उसके बाद दो बजे क्या होती है, रीजनिंग होती है, और रीजनिंग तो आपके हर एग्जाम में आती है, तो रीजनिंग तो हर एग्जाम में आती है, तो इसको तो प्लीज़ आप इसको करिए, ठीक है, करिए, काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। और चार बजे अब आपकी क्लास चल रही है, क्रैश कोर्स चल रहा है जो मैकेनिकल का हमारा कंटिन्यू है। तो स्टार्ट करते हैं भी अपना सेशन, ठीक है, स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। तो देखते हैं भी, इसको शेयर कर दीजिए, आप शेयर कर दीजिए इसको, ठीक है, शेयर कर दीजिए एक बार, इसको शेयर कर देते हैं ना, शेयर कर देते हैं, फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक बार शेयर कर देता हूँ बस मैं लिंक। चलिए भी स्टार्ट करते हैं। चलो, तो देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है, हम लोगों ने लास्ट टाइम पे हम लोगों ने लास्ट टाइम पे एयर स्टैंडर्ड साइकिल पढ़ ली थी। ठीक है, हम लोगों ने लास्ट टाइम पे एयर स्टैंडर्ड साइकिल पढ़ ली थी। अब हम क्या करने पढ़ लें, हम लोग पढ़ने वाले हैं रीजनरेशन, मतलब उसी साइकिल में हम क्या करेंगे, कुछ मॉडिफिकेशन वगैरह करते हैं, तो देखते हैं क्या क्या इफेक्ट पड़ता है। सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, रीजनरेशन आता है। तो रीजनरेशन में क्या होता है, होता क्या है अभी बेसिकली, देखो आपके पास यहाँ से क्या होती है, एयर एंटर करती है, यहाँ से एयर का एंटर एंटर करती है, इस कंप्रेसर पर जाती है। कंप्रेसर पर क्या होता है, वो एयर कंप्रेस्ड होती है, जिसका प्रेशर क्या हो जाता है, हाई प्रेशर हो जाता है, और टेम्परेचर भी क्या हो जाता है इसका राइज हो जाता है, टेम्परेचर राइज हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, जब आपके पास ये रीजनरेटर था नहीं, ये यूनिट जब नहीं थी तो क्या होता था बेसिकली आपके पास कंबशन चैम्बर में, ये कंबशन चैम्बर में जाती थी जहाँ पे हमें उसको एयर मतलब हीट सप्लाई करनी पड़ती थी ताकि हमारा टेम्परेचर राइज हो जाए। और टेम्परेचर राइज होने से क्या होगा आपके पास फिर फाइनली क्या होती थी, स्टीम टर्बाइन पे आके कंडेंस होती थी, और इस तरीके से वापस हम इंटरकूलर लगा के क्या करते थे, इसको यूज़ कर लिया करते थे। तो होता क्या था, अभी इंटरकूलर लगा रहे हैं यहाँ पे, अगर आप इंटरकूलर भी लगा रहे हो तो इंटरकूलर लगाने से क्या होगा, हम क्या चाह रहे हैं उसका जो टेम्परेचर है वो रिड्यूस हो जाए, टेम्परेचर रिड्यूस हो जाए। तो मैं ऐसा क्यों ना सोचूं कि ये जो एयर यहाँ से निकल के इंटरकूलर पर जा रही है और जिसका टेम्परेचर क्या है, काफ़ी अच्छे अमाउंट में उसका टेम्परेचर है, तो हम क्यों ना एक ऐसा सिस्टम लगाएं जिससे ये एयर जो हमारे पास जो टेम्परेचर है वो वेस्ट ना हो, ये वेस्ट ना हो। और हम क्या करें, ये जो एयर है हम नीचे की तरफ ना भेज के इसको एक सेपरेट यूनिट बना के इस तरीके से एक हीट एक्सचेंजर लगा लेंगे, जो क्या करेगा, जो इसकी हॉट एयर है, जो हॉट एयर है उसका जो टेम्परेचर है वो क्या कर देगा, अपनी हीट किसको दे देगा, ये जो आपके पास कंप्रेस्ड एयर जा रही है। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा ये होगा कि इस एयर को हम लोग वैसे भी क्या कर रहे थे, हीट अप कर रहे थे, टेम्परेचर राइज कर रहे थे, तो क्या होना पड़ेगा, अब हमारा जो फ्यूल है, जो हमारा फ्यूल है उसको कम देना पड़ेगा, ताकि आपने कुछ तो यहाँ पे हीट गेन कर ली है। और फिर क्या होगा, बी से आप क्या करोगे, वापस कहाँ पे पहुँच जाओगे, आप इस तरीके से इस पर जुड़ जाओगे, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होता है, रीजनरेशन होता है। अब इसमें क्या क्या इफेक्ट पड़ता है, क्या क्या होता है, तो हम लोग उसको यहाँ पे देखते हैं फटाफट। तो रीजनरेशन क्या है हमारे पास, एक तरीके से कह सकते हैं कि एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हाई टेम्परेचर एग्जॉस्ट गैसेस, ध्यान रखना है, हाई टेम्परेचर एग्जॉस्ट गैसेस क्या होती हैं, जो बाहर निकल रही होती हैं टरबाइन से, उसको हम लोग क्या करते हैं, उसकी हीट को यूटिलाइज करते हैं, जो कोल्ड एयर क्या हो रही है कंप्रेसर से निकल के आ रही है before entering the combustion chamber, combustion chamber से होता है। और इस pre heating of cold air का क्या होगा अभी यहाँ पे हमारे पास कह सकते हैं जो फ्यूल की रिक्वायरमेंट है उसको गर्म करने की, वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और जब हम फ्यूल कम देते हैं तो यहाँ से हमें एफिशिएंसी बढ़ती हुई मिलती है, ठीक है, बढ़ती हुई मिलती है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो ये हमारे पास क्या है अभी प्लॉट है टी वर्सेस एस का, टी वर्सेस एस का हमारे पास प्लॉट है। तो क्या हो रहा है, देखो ये पॉइंट वन है, ये हमारे पास पॉइंट टू है, ये हमारे पास पॉइंट थ्री था और ये हमारे पास पॉइंट फोर था। पहले हम क्या करना पड़ रहा था, पहले हमें टू से थ्री तक, जब हमने रीजनरेटर नहीं लगाया था तो टू से थ्री तक हमें क्या करना पड़ रही थी, यहाँ पे कंबशन चैम्बर हमारा यहाँ पे हुआ करता था। अब हमने क्या किया, हमने क्या किया अभी यहाँ पे कंबशन चैम्बर कितना रखा है, मतलब हमने जो ये वेस्ट जा रहा था फोर्थ वाले से, जो फोर्थ से वेस्ट जा रहा था, हमने क्या कर दिया यहाँ पे हीट एक्सचेंजर लगा के इसका टेम्परेचर हमने कुछ राइज कर दिया। तो ये सपोज करो ए पॉइंट तक इसका टेम्परेचर राइज हुआ, तो अब मैं कितना कंबशन भेज रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ इतना मैं फ्यूल का कह रहा हूँ सप्लाई कर रहा हूँ, कंबशन कर रहा हूँ, ठीक है।
तो इससे क्या फर्क पड़ेगा, तो आप देख सकते हो क्या कि ये टेम्परेचर हमारे पास टी ए है, जो फोर्थ वाला टेम्परेचर है वो कितना है, टी फोर है, टी टू यहाँ पे और टी थ्री यहाँ पे। तो आप इसको देख सकते हो एक बार। हम देखते हैं कंपैरिजन, फर्क क्या पड़ा अभी, हम क्यों यूज कर रहे हैं, फर्क क्या पड़ा वो देखते हैं। तो देखो पहले आपके पास साइकिल क्या थी, पहले आपके पास सिंपल ये साइकिल थी, सिंपल ये साइकिल थी। तो वर्क फॉर कंप्रेसर कितना लिखते थे आप, H two minus H one लिखते थे, H two minus H one लिखते थे। टर्बाइन का वर्क कितना लिखते थे, H three minus H four लिखते थे। और नेट वर्क कितना लिखते थे, टर्बाइन माइनस डब्ल्यू सी। भाई यहाँ पे आप कंप्रेसर दे रहे हो, डब्ल्यू सी दे रहे हो, और यहाँ से क्या हो रहा है, डब्ल्यू टी निकल रहा है, ठीक है, डब्ल्यू टी निकल रहा है। और जो हीट सप्लाई कर रहे थे आप पहले टू से थ्री पॉइंट तक दे रहे थे, जो हीट सप्लाई कर रहे थे हम लोग थ्री पॉइंट से टू पॉइंट तक दे रहे थे, मतलब टू से three S three minus S two. और एफिशिएंसी क्या होती थी, W net upon Q S, और हीट रिजेक्शन कितना होता था उस टाइम पे, फोर माइनस वन होता था। अब आपने क्या किया, अभी यहाँ पे रीजनरेशन लगा दिया, क्या लगा दिया, रीजनरेटर लगा दिया। तो रीजनरेटर से हमारे पास साइकिल क्या बन गई अब, one two A three four B फिर वन, ये हमारे पास क्या हो गई भी, नई साइकिल बन गई। अब देखो कंप्रेसर वर्क की बात करते हैं तो कंप्रेसर वर्क अभी भी क्या है, वन से टू ही है, तो कंप्रेसर वर्क तो कांस्टेंट है, इसमें तो कोई बदलाव नहीं आया। टरबाइन वर्क देखो तो क्या है अभी थ्री टू फोर है, तो ये भी हमारे पास क्या है, कांस्टेंट है। और अगर हमारे पास डब्ल्यू टी और डब्ल्यू सी कांस्टेंट है तो डब्ल्यू नेट भी क्या हो जाएगा आपके पास, कांस्टेंट आ जाएगा। क्या जाएगा, कांस्टेंट आ जाएगा। अब फर्क कहाँ पे पड़ रहा है, देखो पहले आप हीट कितनी देते थे, टू से थ्री तक आपको हीट देनी पड़ती थी, लेकिन रीजनरेटर लगाने से क्या हुआ, हम जो हीट दे रहे हैं वो सिर्फ ए से कहाँ तक दे रहे हैं, थ्री तक दे रहे हैं। कहाँ से दे रहे हैं भी, ए से थ्री तक दे रहे हैं, तो H three minus H, जिसका मतलब क्या है कि इस क्यू एस की वैल्यू जो हीट सप्लाई हो रही है वो क्या हो रही है, यहाँ पे डिक्रीज हो रही है, डिक्रीज हो रही है। और एफिशिएंसी आपके लिखते हो W net divided by Q S, और अगर ये क्यू एस डिक्रीज कर गया तो एफिशिएंसी क्या कर जाती है, बढ़ जाती है। और एफिशिएंसी तो हमें बढ़ानी होती है। और जो रिजेक्शन आप देखो कितना रिजेक्शन हो रहा है, अब रिजेक्शन हो रहा है सिर्फ और सिर्फ इतना, H B minus H one. तो एच बी माइनस क्या है भी, एच वन हमारे पास क्या हो रहा है यहाँ पे, रिजेक्शन रिजेक्शन हो रहा है। क्लियर यहाँ तक, यहाँ तक क्लियर है आपको? तो आप देख सकते हो भी हमारे पास क्या था, ये वन से टू, वन से ये हमारे पास कंप्रेसर हो चुका है, कंप्रेशन कर दिया हमने, ये टू लिख दिया, ठीक है। और ये आप देख सकते हो कि जो टी ए है वो टी ए यहाँ पे है, और टी फोर कहाँ पे है, वो यहाँ पे है। टी फोर क्या है, थोड़ा सा ए से ऊपर है, और आप देख सकते हो टी फोर क्या है भी ज़्यादा है किससे, टी टू से ज़्यादा है। और टू से ए तक तो क्या है हमारे पास इस यूनिट में, इस जगह क्या लगा है आपका रीजनरेटर लगा हुआ है, और ए से लेके थ्री तक क्या हो रहा है, आप कंबशन चैम्बर लगा रहे हो। थ्री टू फोर क्या है अभी टरबाइन का वर्क है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले कितनी रिजेक्ट करते थे आप, पहले करते थे फोर टू वन, लेकिन अब कितना रिजेक्शन हो रहा है, आप सिर्फ और सिर्फ इतना हो रहा है, इतना हमारे पास क्या हो रहा है, हीट का रिजेक्शन हो रहा है, इतना हमारे पास हीट का रिजेक्शन हो रहा है। मतलब इतनी जो एनर्जी है हमने क्या कर दी, यूज कर दी, ताकि इसका ये वैल्यू बढ़ाने के लिए, ठीक है। ये क्या है अभी टी वर्सेस एस प्लॉट था, टी वर्सेस एस प्लॉट था।
तो इसमें एक टर्म आती है कि हमने अगर एक यूनिट लगाई है रीजनरेटर, हमने क्या लगाई है भी, एक यूनिट लगाई है जिसको आप लोग क्या बोल रहे हो, रीजनरेटर। और रीजनरेटर हमारे पास क्या है भी, एक टाइप है किसका, हीट एक्सचेंजर का। एक टाइप है हमारे पास किसका, हीट एक्सचेंजर का। तो इस यूनिट लगाने से क्या हुआ हमारे पास, इसके यूनिट लगाने से क्या हुआ, यहाँ पे एक टर्म आती है उसकी इफेक्टिवनेस के बारे में बात करेंगे कि हमने जो यूनिट लगाई है वो कितनी इफेक्टिव है, कितनी इफेक्टिव है। और इसी को आप लोग क्या बोलते हो, डिग्री ऑफ रीजनरेशन, या कभी कभी थर्मल रेशियो भी बोलते हो। तो इसमें क्या होता है हमारे पास, इसमें हमारे पास क्या होता है, इसको एप्सिलॉन से शो करते हैं, एप्सिलॉन से शो करते हैं। तो जो एक्चुअल राइज हो रहा है टेम्परेचर का, जो एक्चुअल राइज हो रहा है टेम्परेचर का डिवाइड कर दो अगर आप मैक्सिमम टेम्परेचर राइज से। भाई एक्चुअल कितना हो सकता है, एक्चुअल जो टेम्परेचर हो रहा है अभी क्या हो रहा था, आपने देखा कि ए से ए से सॉरी टू से कितना हो रहा है, ए तक जा रहा है, टू से ए तक जा रहा है। तो ये क्या हुआ अभी एक्चुअल क्या हुआ, राइज हुआ। अब पॉसिबिलिटी क्या थी कि फोर्थ पर लीव हो रहा है, भाई अगर आपकी जो ये एयर है फोर्थ पर क्या हो रही है, हाई टेम्परेचर पर लीव हो रही है, तो इसका जो टेम्परेचर होना चाहिए था वो ए पर ना होके वो यहाँ पे फोर तक पहुंचना चाहिए था। जो टेम्परेचर होना चाहिए था वो कितना होना चाहिए था, टी फोर तक पहुंचना चाहिए था। मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे पास क्या हो रहा है कि हमने जब फोर्थ पॉइंट से ही एग्जॉस्ट कनेक्ट किया है तो इसका टेम्परेचर जो ए तक पहुंच रहा है वो ए तक ना पहुंच के वो ये ए पॉइंट कहाँ पे आना चाहिए था, वो यहाँ पर आना चाहिए था। ए पॉइंट कहाँ पर आना चाहिए था, यहाँ पर आना चाहिए था। मतलब ये क्या है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू है। क्या है इसकी मैक्सिमम वैल्यू, तो मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी भी, T four minus T two हो जाएगी, T four minus T two हो जाएगी। और एक्चुअल टेम्परेचर राइज कितना है यहाँ पे, T A minus T two है, T A minus T two है। और ये हमारे पास कितनी होती है, लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट के बीच के आसपास की होती है हमारे पास इस हीट एक्सचेंजर की एफिशिएंसी होती है। तो एक ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। उसके बाद क्या आता है कि आइडियल रीजनरेटिव साइकिल क्या होती है, आइडियल, आइडियल की बात हो रही है यहाँ पे, आइडियल की। तो आइडियल मतलब क्या है, आदर्श है, परफेक्ट है। मतलब मतलब क्या हो रहा है कि जिस टेम्परेचर पर हमारे पास जो एयर है वो जो निकल रही थी बिल्कुल तुरंत उसने क्या किया है, वही टेम्परेचर गेन कर लिया। क्या कर लिया उसने, तुरंत वही टेम्परेचर गेन कर लिया। मतलब जो टेम्परेचर ए का है वो अब टेम्परेचर फोर के बराबर पहुंच गया। टेम्परेचर ए वाला किस पर पहुंच गया, टेम्परेचर फोर पे पहुंच गया। और जो टीबी वाला है, जो टीबी वाला है या फिर जो टी टू वाला है वो किस पर पहुंच गया है, वो टीबी पर पहुंच गया है, पर पहुंच गया है, इस पर पहुंच गया है। ठीक है, तो आइडल की बात करेंगे तो आइडल में क्या होगा हमारे पास कि जो कूल्ड एयर है, जो कूल्ड एयर है वो क्या हो रही है आपके पास, हीट होती है टरबाइन एग्जिस्ट पे in an infinitely large heat exchanger. ठीक है, ठीक है भाई, यहाँ तक क्लियर है आपको। तो यहाँ पे देखो हंड्रेड परसेंट क्या होगी इसकी इफेक्टिवनेस होगी। तो हंड्रेड परसेंट के लिए क्या होना पड़ेगा अभी, टी ए को टी फोर के इक्वल होना पड़ेगा और टी बी को टी टू के इक्वल होना पड़ेगा, तभी आपके पास क्या होगी यहाँ पे ये आइडियल बन जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे देखो कि टी ए किसके इक्वल रखना पड़ेगा आपको, टी फोर के इक्वल रखना पड़ेगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, T four minus T two cancel out हो जाएगा, तो इफेक्टिवनेस कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। और ये हमारे पास क्या है, आइडियल रीजनरेटिव साइकिल का केस होता है। उसके बाद क्या है आपके पास जो पूछता है वो पूछता है भी efficiency of ideal Regenerative cycle. Ideal regenerative cycle की एफिशिएंसी क्या होती है। अब प्रूफ तो मैं कराऊंगा नहीं, यहाँ पे आपको पता है कि हमारे पास यहाँ पे क्रैश कोर्स चल रहा है तो प्रूफ नहीं समझाऊंगा, बस आपको ये फॉर्मूला ध्यान रखना है। ये फॉर्मूला ध्यान रखना है कि जो एफिशिएंसी है आइडियल रीजनरेटिव की वो होती है one minus T one upon T three की पावर इंटू are की पावर, भाई आर क्या लिखा है ये आर पी मतलब क्या है प्रेशर रेशियो की power gamma minus one upon gamma. यहाँ पे टी वन, टी वन क्या है भाई हमारे पास, टी वन हमारे पास है मिनिमम टेम्परेचर, कितना है अभी उस साइकिल का जो मिनिमम टेम्परेचर है वो टी वन है, और जो मैक्सिमम टेम्परेचर है वो क्या है हमारे पास टी थ्री है। ये हमारे पास क्या है मैक्सिमम टेम्परेचर है, क्या है भी हमारे पास ये है मैक्सिमम टेम्परेचर। क्लियर है। तो ये जो फॉर्मूला आपको दिखाई दे रहा है भी आपको इसको ध्यान रखना है, आपको इसको अच्छे से पढ़ लेना है, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है भी, ये वाला इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि एफिशिएंसी क्या होती है आइडल रीजनरेटिव की। उसके बाद देखो क्या कि कुछ फर्क पड़ रहा है, क्या फर्क पड़ रहा है अभी आइडल रीजनरेटिव साइकिल के किस चीज़ का इंपैक्ट है। सबसे पहले देखा हमने प्रेशर रेशियो का, तो प्रेशर रेशियो क्या होता है हमारे पास, जो भी हाई प्रेशर होता है उसको हम डिवाइड करते हैं किससे, लो प्रेशर से, तो हमारे पास क्या निकल के आता है यहाँ पे प्रेशर रेशियो निकल के आता है। हमारे पास क्या निकल के आता है, प्रेशर रेशियो निकल के आता है। अब अगर आपके पास क्या है कि प्रेशर रेशियो बढ़ रहा है, अगर प्रेशर रेशियो बढ़ रहा है तो आप यहाँ पे देखोगे कि जो एफिशिएंसी है वो क्या हो रही है, कम हो रही है। क्या हो रही है, एफिशिएंसी कम हो रही है। ऑब्वियस सी बात है भाई, आपके पास ये बढ़ रहा है तो ये वाली टर्म क्या हो रही है, इंक्रीज कर जाएगी। जब ये पूरी इंक्रीज कर जाएगी तो इसका मतलब एफिशिएंसी कम हो जाएगी। दूसरी बात क्या ध्यान रखनी है, गामा के ऊपर ध्यान रखना है कि गामा की वैल्यू जब बढ़ती है तो क्या होगा, एफिशिएंसी फिर कम होगी। भाई गामा की वैल्यू आप बढ़ा दोगे तो आर पी की पावर और बढ़ जाएगी, और जब ये बढ़ जाएगी तो ये टर्म आपके पास फिर से बड़ी हो जाएगी, जिस वजह से इस एफिशिएंसी पे क्या हो जाएगा, कमी हो जाएगी। फिर आप देख सकते हो नेक्स्ट क्या है भी हमारे पास टी वन वाला। तो अगर मैं टी वन की वैल्यू बढ़ाता हूँ, क्या करता हूँ, अगर लो टेम्परेचर की वैल्यू बढ़ाता हूँ तो क्या होगा, ये बढ़ेगा, बाकी सब कांस्टेंट है, तो ये वाली टर्म भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से वन माइनस वाली जो टर्म है वो क्या हो जाएगी, उसकी वजह से एफिशिएंसी डिक्रीज कर जाएगी। और जो लास्ट है हमारे पास कि अगर हम हाई टेम्परेचर की बात करें, मैक्सिमम टेम्परेचर की बात करें, अगर आप टी फोर टी थ्री बढ़ाते हो तो टी थ्री बढ़ाने से क्या होगा, आपके पास ये पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और ये कम हो जाएगी तो ये पूरी ब्रैकेट वाली वैल्यू कम हो जाएगी। और अगर वन में से आप कम वाली वैल्यू हटाओगे तो आपके पास जो ये आइडल क्या है भी रीजनरेटिव है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगी। क्या बढ़ जाएगी, साइकिल की एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। तो ये जो आपको पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, ये जो पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं ये बेहद ही इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट यहाँ से डायरेक्ट यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बन सकते हैं, डायरेक्ट यहाँ से क्या हो सकते हैं भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। बात क्लियर है, बात समझ में आ रही है आपको? तो आपको ये सब कुछ ध्यान रखना है। देख सकते हो आप क्या, अगर मेरे पास सिंपल ब्रेटन साइकिल हुआ करती थी तो सिंपल ब्रेटन साइकिल में क्या होता था मेरे पास भाई, जब मेरे पास आर पी की वैल्यू, जब आर पी की वैल्यू क्या होती थी, जब हमारे पास क्या होती थी, जीरो होती थी, तो यहाँ पे क्या लिखा है अभी एफिशिएंसी लिखा है, तो ये इस तरीके से बढ़ती थी।
आरपी की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, यहाँ पे जीरो नहीं है, ये वन के बराबर है, ठीक है। और यहाँ पे देखो ऑप्टिमम पे, ऑप्टिमम पे क्या हो रहा है, जो आइडल रीजनरेटिव वाली साइकिल है वो भी क्या कर रही है, यहाँ पे कॉन्साइड कर रही है। इस पॉइंट पर जहाँ पे ये दोनों कॉन्साइड करेंगी वो हमारे पास क्या मिल जाएगा, प्रेशर रेशियो या फिर ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो आपको मिल जाता है। नेक्स्ट जो डिवाइस हम लगाते हैं उसको आप लोग बोलते हो इंटरकूलिंग। क्या बोलते हो, इंटरकूलिंग। तो इंटरकूलिंग का काम क्या है कि टेम्परेचर को रिड्यूस करना। इंटरकूलिंग का काम क्या है, जो टेम्परेचर है उसको कम करना है, ताकि हम क्या कर सकें, जो हमारा ये जो कंप्रेसर वर्क है उसको हम लोग सेव कर सकें, ठीक है। क्या कर सके, सेव कर सके। तो आप देख सकते हो कि इंटरकूलर को आप लगाते हो दो कंप्रेसर के बीच में, दो कंप्रेसर के बीच में आप क्या लगाते हो, इंटरकूलर को आप यहाँ पे लगाते हो। तो हमने क्या किया, टू से थ्री के बीच में हमने क्या लगा दिया, एक इंटरकूलर लगा दिया। तो जो सेकंड वाला कंप्रेसर है वो कहाँ पे जा रहा है, कंबशन चैम्बर पे जा रहा है, और यहाँ से क्या है, टरबाइन है, और यहाँ पे आपके पास क्या हो रही है, एग्जॉस्ट वगैरह हो रहा है, और इस तरीके से आपका पूरा प्रोसेस चल रहा है। तो अगर डब्ल्यू नेट की बात करें, अगर डब्ल्यू नेट की बात करते हैं तो जो टरबाइन वर्क है, जो टरबाइन वर्क है और जो कंप्रेसर वर्क है, ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है, इन दोनों का क्या चलता है, नेटवर्क है। तो यहाँ पे देखो इंटरकूलिंग लगाने से क्या हुआ, इंटरकूलिंग लगाने से क्या हुआ, हमारे पास ये डब्ल्यू सी की वैल्यू वो क्या हो गई, कम हो गई। और जब ये डब्ल्यू सी की वैल्यू कम हो गई तो क्या हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पे यहाँ पे हमारे पास क्या होगा अभी, जो डब्ल्यू टी से आप माइनस कर रहे हो ना, तो माइनस करने से क्या होगा, ये वैल्यू और छोट बढ़ जाएगी, और जब बढ़ जाएगी तो डब्ल्यू नेट बढ़ जाता है, डब्ल्यू नेट बढ़ जाता है। और रीहीटिंग में क्या होता है, आपके पास टर्बाइन वर्क क्या होता है, बढ़ जाता है। और पावर की बात करते हैं तो पावर क्या होता है हमारे पास, power is equal to mass flow rate into क्या होता है, डब्ल्यू नेट। अगर डब्ल्यू नेट की वैल्यू क्या हो गई, बढ़ गई, अगर डब्ल्यू नेट की वैल्यू आपके पास बढ़ गई तो जो मास फ्लो रेट है, जो मास फ्लो रेट है वो क्या हो जाएगा भाई, डिक्रीज होना पड़ेगा, ठीक है, तो डिक्रीज होना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो किस तरीके से सेविंग हो रही है। ये हमारे पास पीवी प्लॉट है, क्या भी हमारे पास पीवी प्लॉट है। तो पीवी प्लॉट में आप देख सकते हो क्या, ये वन से टू है, वन से टू है, तो इतना पहले कंप्रेस हुआ, फिर क्या हुआ, इंटरकूलर लगाया हमने टू से थ्री के बीच में, तो इंटरकूलर लगाने से क्या हुआ, कांस्टेंट यहाँ पे क्या रहा अभी आपके पास, यहाँ पे प्रेशर रहा और वॉल्यूम घटता जा रहा है। तो यहाँ पे क्या हो गया, आप थ्री पर पहुंच गए, फिर थ्री से आप कहाँ पर पहुंच गए, फोर पे पहुंच गए, तो आप कंप्रेसर के फाइनल कंप्रेसर पर पहुंच गए, मतलब फाइनल जो हाई प्रेशर है आप वहां पर पहुंच गए। उसके बाद क्या है भी हमारे पास यहाँ से फोर टू फाइव, ठीक है, फोर टू फाइव आपके पास होगा, फिर ये वॉल्यूम में एक्सपेंशन होगा, उसके बाद फाइव टू सिक्स हो जाएगा आपके पास, और फिर फोर सिक्स टू वन फिर से हमारे पास क्या होगा, यहाँ से इस तरीके से आपके पास ये साइकिल चलती रहती है। तो हमने कितना वर्क बचा लिया, हम लोगों ने इतना वर्क सेव कर लिया, ठीक है, या आप कह सकते हो ये वाला हमने सेव कर लिया है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है अभी, टी एस प्लॉट है, इंटरकूलर लगाया है। तो देखो क्या हो रहा है, वन से टू, वन से टू क्या हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन है। फिर क्या हुआ, टू से थ्री, टू से थ्री कांस्टेंट प्रेशर पे काम करता है आपका इंटरकूलर, तो कांस्टेंट प्रेशर पे क्या हो रहा है, टू से थ्री पर जा रहा है। फिर थ्री टू फोर, फिर थ्री टू फोर क्या हो रहा है हमारे पास, थ्री टू फोर क्या हो रहा है हमारे पास, यहाँ पे दूसरे वाले कंप्रेसर ने काम किया है और फोर पे फाइनली हमारे पास हाई प्रेशर पर पहुंच गए। हाई प्रेशर पे फिर क्या हुआ, आपने क्या किया, यहाँ से कंबशन कंबशन प्रोसेस हो रहा है तो कंबशन से आप इतनी हीट दे रहे हो तो फाइव तक पहुंच गया, फाइव से सिक्स क्या होगा आपके पास यहाँ पे टरबाइन वर्क होगा, और सिक्स टू वन क्या होगा वापस आपके पास क्या हो जाएगा, टेम्परेचर रिड्यूस होके फिर से फाइनल वन पर पहुंच जाएगा। तो इस तरीके से आपके पास चलती है ये साइकिल चलती है। तो ये जो टू पॉइंट है और ये जो थ्री पॉइंट है ये हमारे पास क्या है, इंटरमीडिएट प्रेशर होते हैं। क्या होते हैं, इंटरमीडिएट प्रेशर होते हैं। तो आप देख सकते हो अगर मैं सिंपल इसको इस, इस तरीके से बना सकता हूँ। सिंपल साइकिल क्या है, वन से टू, फिर टू से थ्री के बीच में एक इंटरकूलर है, फिर फोर टू फाइव के बीच में कंबशन चैम्बर है, और सिक्स के हमारे पास क्या है, यहाँ पे आपके पास क्या है, अभी टरबाइन लगी है। तो आप अगर इस डायग्राम में देखो तो इसमें आप देख सकते हो क्या, वन से टू, वन से two compressor, three to four compressor, फिर क्या हो गया अभी टी टू डैश हो गया, इसको जोड़ा, अगर हमारे पास कंप्रेसर नहीं होता तो इतना वर्क हमने बचा लिया, ठीक है। और फिर क्या हो जाएगा फाइव, और यहाँ पे देखो P two dash, P four, P five, P H सब बराबर है। यहाँ पे देखो P one, P six, P H सब बराबर है। बस ये जो बीच वाला है इसको आप लोग क्या बोलते हो भी, इसको आप लोग बोलते हो, इसको आप लोग क्या बोलते हो, इंटरमीडिएट प्रेशर। तो इंटरमीडिएट प्रेशर क्या हो जाएगा, पी थ्री, पी टू, और ये किसके बराबर होंगे, सब पी आई के बराबर हो जाएंगे। क्लियर है, क्लियर है यहाँ तक। तो यहाँ पे देखते हैं, कंपैरिजन करते हैं कि फायदा क्या हुआ हमें लगाने का, हमें लगाने का क्या फायदा हुआ। तो in order to increase the net work output, अगर हमें नेट वर्क आउटपुट को इंक्रीज करना है तो एक मेथड तो क्या है कि जो इनपुट रिक्वायर्ड है कंप्रेसर की वजह से उसको डिक्रीज कर दो। क्या कर दो, डिक्रीज कर दो। और इसको आप ऑब्टेन करोगे कैसे, जब हमारे पास नंबर ऑफ स्टेजेस आ जाएंगी कंप्रेसर के अंदर, जिसमें क्या होगा, इंटरकूलिंग लग रहा होगा उन स्टेजेस के बीच में, ठीक है। तो कंपैरिजन करते हैं भी यहाँ पे कंपैरिजन क्या है हमारे पास कि क्या इफेक्ट पड़ा कूलिंग का, इंटरकूलिंग लगाने का क्या इफेक्ट पड़ा। तो आपको ये फिगर शायद दिख रही हो, तो आप देख सकते हो क्या कि पहले हमारे पास जो साइकिल हुआ करती थी, यहाँ से थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, तो आप इसको देखो, पहले जो साइकिल हुआ करती थी वो ये हुआ करती थी one two dash five six, ठीक है, one two dash five six और वन। तो ये हमारे पास पहले वाली साइकिल हुआ करती थी। तो इस साइकिल के अकॉर्डिंग, इस साइकिल के अकॉर्डिंग आप देख सकते हो, छोटा कर देता हूं मैं, तो इस साइकिल के अकॉर्डिंग आप देख सकते हो क्या कि जो डब्ल्यू सी है, जो कंप्रेसर वर्क है वो कितना है, H two dash minus H one, H two dash minus H one. W T क्या है, टर्बाइन वर्क है, वो कितना है, H five minus H six, H five minus H six. W net कितना है हमारे पास, W T minus W C, W turbine minus W compressor, और हीट सप्लाई कितनी है, एच फाइव से एच टू डैश है। अब हमने जैसे ही इंटरकूलर लगाया तो इंटरकूलर से हमारे पास साइकिल क्या बन गई, one two three four five six one, ठीक है, one two three four five six one, ये बन गई साइकिल। तो आप देखो कंप्रेशन वर्क क्या हो रहा है यहाँ पे, क्या करता है, डिक्रीज करता है। कंप्रेसर वर्क क्या हुई आपके पास, H two minus H one plus H four minus H three, H two minus H one plus H four minus H three की वजह से क्या हो रहा है आपके पास, ये जो कंप्रेसर वर्क है वो क्या करता है, डिक्रीज करता है, ठीक है।
टरबाइन वर्क की बात करते हैं तो टरबाइन वर्क कितना हो जाएगा हमारे पास, सेम रहेगा। डब्ल्यू नेट क्या होगा अभी, टरबाइन वर्क आपके पास कांस्टेंट है, लेकिन डब्ल्यू सी की वैल्यू कम होने की वजह से डब्ल्यू नेट बढ़ गया और डब्ल्यू नेट बढ़ गया। और यहाँ से आप देख सकते हो कि हीट सप्लाई कितनी हो रही है अब, फाइव से फोर के बीच में हो रही है, तो ये बढ़ गई और एफिशिएंसी क्या हो जाएगी यहाँ से घट जाएगी, एफिशिएंसी क्या हो जाएगी आपके पास घट जाती है। तो अगर स्कोप की बात करते हैं कि रीजनरेशन का स्कोप है ना हम लोग क्यों यूज करते हैं, तो जो स्कोप होता है रीजनरेशन का वो क्या होता है, बढ़ जाता है। कब, जब हम इंटरकूलिंग का यूज करते हैं। तो इसलिए क्या होता है हमारे पास जो इंटरकूलिंग होती है वो हम लोग जी जन, रीजनरेशन के साथ क्या कर देते हैं, कपल्ड कर देते हैं। उसके बाद डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछता है कि इंटरमीडिएट प्रेशर की वैल्यू फाइंड आउट करो। इंटरमीडिएट प्रेशर फॉर मिनिमम कब फाइंड आउट करनी, जब आपके पास जो वर्क इनपुट है वो कैसा होना चाहिए, मिनिमम वर्क इनपुट होना चाहिए विद परफेक्ट इंटरकूलिंग। क्या होना चाहिए, विद परफेक्ट इंटरकूलिंग, ठीक है। तो आप देख सकते हो अभी फॉर परफेक्ट इंटरकूलिंग के लिए क्या होगा, सबसे पहली बात जो आपके पास मैक्सिमम टेम्परेचर है और जो हमारे पास मिनिमम टेम्परेचर है वो दोनों क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए, इक्वल हो गए। इंटरमीडिएट प्रेशर की बात करें तो पी टू क्या दिखा रहा है आपको, हाई प्रेशर बता रहा है। पी टू क्या बता रहा है अभी, हाई प्रेशर है आपके पास, और पी वन क्या है हमारे पास, लो प्रेशर है। पी वन क्या है हमारे पास, लो प्रेशर है। तो ये क्या होगा आपके पास, इंटरमीडिएट प्रेशर क्या हो जाएगा, इंटरमीडिएट प्रेशर आपके पास कुछ नहीं है, P higher into P lower, P higher into P lower, ठीक है। फिर आप देख सकते हो कि टी टू बराबर किसके हो जाएगा अभी, टी फोर के भी हो जाएगा। टी टू बराबर किसके हो जाएगा, टी फोर के बराबर हो जाएगा। और ये जो कंप्रेसर है, जो दोनों के कंप्रेसर हमने लगा रखे हैं, दोनों का वर्क क्या हो जाएगा, दोनों का वर्क इनपुट क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो ये जो परफेक्ट इंटरकूलिंग की कंडीशन है वो आपको क्या रखनी है यहाँ पे, इसको ध्यान रखना है, बिल्कुल ध्यान रखना है। अच्छा, साउंड प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है आपको, पीछे से कभी मशीन की चलने की आवाज आ रही हो? चलो आगे बढ़ते हैं, रीहीटिंग पे आते हैं। रीहीटिंग पे तो रीहीटिंग पे क्या होगा, रीहीटिंग पे क्या होगा, हमारे पास कंप्रेसर है टरबाइन वन, तो यहाँ पे कंबशन चैम्बर हमने क्या है लगाया, अभी पहला लगाया है। तो रीहीटर कहाँ पे लगा होते हैं, रीहीटिंग लगाते हो हमेशा दो टरबाइन के बीच में, दो टरबाइन के बीच में हमेशा क्या लगेगी, रीहीटिंग लगेगी। तो एक तो कंबशन जोन यहाँ पे आ गया है, दूसरा कंबशन चैम्बर कहाँ पर आ गया है, यहाँ पर आ गया है। तो अब हम क्या देखते हैं इसका फर्क क्या पड़ने वाला है रीहीटिंग का, ठीक है। तो ये तो आपके पास पीवी प्लॉट है, टी एस से हम लोग ज़्यादा बेहतर समझते हैं। तो टी एस ये आपके देख सकते हो कि वन से टू, फिर क्या हुआ अभी टू से थ्री आपने क्या किया, इसको कंबशन चैम्बर से क्या करी, हीट सप्लाई करी। फिर क्या हुआ three to four, three to four जैसे ही गिरने वाला था, फोर पॉइंट पर पहुंचने पर क्या हुआ, हमने फिर से मतलब यहाँ पे एक टरबाइन वर्क मिला डब्ल्यू टी वन, फिर हमने दोबारा से इसको हीट सप्लाई करी और दोबारा से फाइव पॉइंट पर ले गए। फिर यहाँ पे हमें क्या मिला, डब्ल्यू टू टी मिला है ना, डबल मिला, और फिर सिक्स से वापस कहाँ पर आ गए, वन पर आ गए। तो ये हमारे पास क्या होगी भी साइकिल हो गई, कौन सी वाली, जब हम क्या लगा रहे हैं यहाँ पे रीहीटर लगा रहे हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वन से टू, फिर टू से थ्री कंबशन, फिर थ्री टू फोर क्या हो जाएगा टरबाइन का वर्क, फिर फोर टू फाइव फिर से क्या हो रहा है कंबशन हो रहा है, फाइव टू सिक्स क्या हो रहा है आपके पास फिर से टरबाइन वर्क हो रहा है, और सिक्स टू वन क्या हो गया फिर से वापस आ गए। क्या हो गया अभी फिर से आप लोग वापस आ गए और फाइनली कहाँ पर पहुंच गए, इस लो टेम्परेचर पर पहुंच गए। अब जो हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा कि क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, तो वो देखते हैं भी हमारे पास। देखो ये हमारे पास क्या है अभी नॉर्मल साइकिल है, ये हमारे पास क्या है नॉर्मल साइकिल है, मतलब वन से चले टू पर पहुंचे, टू के बाद कहाँ पर पहुंचे थ्री पर पहुंचे, और थ्री से क्या हुआ अभी हमारे पास, ठीक है थ्री से क्या हुआ हमारे पास थ्री टू फोर, ठीक है। तो अब ये फोर पे ना होके ये कहाँ पहुंच जाएगा, फोर डैश पे पहुंच जाएगा और वापस वन पर आ जाएगा। तो ये हमारे पास साइकिल थी। तो देखो कंप्रेसर वर्क कितना है, H two minus H one है, H two minus H one है। टरबाइन वर्क कितना है अभी, H three minus H four dash है। नेट वर्क कितना है, डब्ल्यू टी माइनस क्या है, डब्ल्यू सी है, डब्ल्यू टी माइनस क्या है, डब्ल्यू सी है। और क्यू एस कितना है हमारे पास, H three minus H two, और क्यू आर कितना है अभी, H four dash minus H one, H four dash minus H one, ठीक है। अब ये तो हमारे पास क्या आया था जब नॉर्मली ऑपरेट हो रहा था, अब हमने क्या लगा दिया, रीहीटर लगा दिया। तो जैसे ही हमने रीहीटर लगाया तो आपके पास नई साइकिल बन गई, कौन सी नई साइकिल बन गई भी, one one two three four five six, फिर हमारे पास फिर से वन आ गया। तो अगर देखा जाए कंप्रेसर की बात करें तो वन से two simple H two minus H one हमारे पास कांस्टेंट है, कोई चेंज नहीं आया इसमें और इसमें। अब देखो टरबाइन वर्क की बात करते हैं, पहले क्या हो रहा था थ्री से फोर डैश हो रहा था, अब three to four plus five to six, three to four plus five to six, ये आपके पास क्या है टरबाइन वर्क है, और ये क्या हो रहा है अभी आपके पास इंक्रीज कर रहा है, क्या कर रहा है ये आपके पास इंक्रीज कर रहा है। उसके बाद देखो नेट वर्क की बात करते हैं, ये कांस्टेंट है, टरबाइन वर्क इंक्रीज कर रहा है तो ऑब्वियसली बात है डब्ल्यू नेट भी क्या कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। हीट सप्लाई की बात करते हैं, आप कहाँ पे हीट सप्लाई करनी पड़ रही है, आपको टू से थ्री भी सप्लाई करनी पड़ रही है और फोर से फाइव भी सप्लाई करनी पड़ रही है। तो इसका मतलब क्या है कि हीट सप्लाई क्या हो रही है हमारे पास इंक्रीज हो रही है, हीट सप्लाई क्या हो रही है इंक्रीज हो रही है। उसके बाद आप देख सकते हो हीट रिजेक्शन की बात करते हैं तो रिजेक्शन क्या होगा हमारे पास H six minus H one, ये भी क्या हो गया बढ़ गया। पहले कहाँ पे हो रहा था, पहले रिजेक्शन इतना हो रहा था, पहले रिजेक्शन इतना हो रहा था, अब कितना रिजेक्शन हो रहा है, अब इतना रिजेक्शन हो रहा है। तो रिजेक्शन भी हमारे पास बढ़ गया है और एफिशिएंसी भी असर पड़ेगा, एफिशिएंसी आपके पास हो जाएगी डिक्रीज हो जाती है, कम हो जाती है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो क्या जो नेट वर्क आउटपुट है, जो नेट वर्क आउटपुट है उसको आप क्या कर सकते हो, ऑब्टेन कर सकते हो जब आप क्या करते हो जो वर्क आउटपुट है टरबाइन का उसको बढ़ा दो, ठीक है। और ये कैसे ऑब्टेन होगा, जब हमारे पास सेवरल स्टेजेस होंगी किसकी, एक्सपेंशन की, which क्या होंगी, reheating in the in between the stage. तो इनके बीच में क्या होगा, आपके पास रीहीटिंग होनी चाहिए। तो यहाँ पे एक नोट पॉइंट लिखा है क्या कि लिखा है कि जो स्कोप होता है, जो स्कोप होता है रीजनरेशन का, वो क्या कर जाता है, इंक्रीज करता है with the use of reheating. With the use of reheating आपके पास क्या होगा, जो स्कोप होता है वो बढ़ जाता है, क्योंकि आपके पास एग्जॉस्ट टेम्परेचर जो टरबाइन का है वो भी यहाँ पे इंक्रीज कर जाता है, बढ़ जाता है। इसलिए रीहीटिंग क्या होती है, जनरली क्या होती है, हम लोग रीजनरेशन के साथ क्या करते हैं, इसको कपल्ड कर देते हैं, ठीक है। तो रीजनरेशन के साथ आप रीहीटिंग भी कर रहे हो और आप क्या कर रहे हो, इंटरकूलिंग भी कर रहे हो। तो सेम इसमें कहानी चलेगी क्या, हमको निकालना है इंटरमीडिएट प्रेशर क्या होगा for maximum work output with perfect reheating. तो आपको ध्यान रखना है, पहली बात तो ध्यान रखने की ये जो टेम्परेचर है टी थ्री वाला और जो टी फाइव वाला है वो क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। टी थ्री वाला और टी फाइव वाला क्या रहेगा, टेम्परेचर सेम रहेगा। उसके बाद आप देख सकते हो जो इंटरमीडिएट प्रेशर है वो क्या होगा आपके पास, वो यही होने वाला है, ये वाला जो प्रेशर आपको दिख रहा है वो क्या होगा अभी फोर और फाइव का सेम रहेगा, और उसकी वैल्यू क्या रहेगी, जो आपके पास क्या है, जो हाई प्रेशर है पी टू और जो हमारे पास लो प्रेशर है पी वन, इन दोनों का क्या हो जाएगा प्रोडक्ट और अंडर रूट लगा दो। क्लियर है। उसके बाद देखो थर्ड हमारे पास जो टेम्परेचर है फोर का और सिक्स का क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। फोर्थ और सिक्स का भी टेम्परेचर बराबर होना चाहिए इंटरकूलिंग के लिए, सॉरी रीहीटिंग के लिए। और डब्ल्यू टी वन बराबर क्या होना चाहिए, डब्ल्यू टी टू, मतलब जो दोनों टरबाइन लगी हैं इन दोनों से वर्क हमें क्या होना चाहिए, बिल्कुल इक्वल प्रोड्यूस होना चाहिए। तब हमारे पास क्या है, ये रीहीटिंग कैसी कहलाएगी, परफेक्ट रीहीटिंग कहलाएगी। क्या कहलाएगी, परफेक्ट रीहीटिंग कहलाएगी, ठीक है। तो आपका जो जो गैस टरबाइन है, जो ब्रेटन वगैरह है, वो क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब हमारे पास जो नेक्स्ट साइकिल आती है वो आती है वेपर पावर साइकिल। मतलब जब हमारे पास जो सब्सटेंस है वो क्या है भी एक वेपर है, ठीक है, एक फ्लूइड है, ठीक है, जो किसमें फॉर्म में है, वेपर की फॉर्म में है। इसी को आप लोग क्या बोलते हो, रैंकाइन साइकिल भी आप इसको बोलते हो। क्या बोलते हो, रैंकाइन साइकिल भी आप लोग बोलते हो। तो यहाँ पे जो आपका जो सब्सटेंस, जो वर्किंग सब्सटेंस है वो क्या है भी, वाटर है। आप क्या यूज करते हो रैंकाइन में, आप करते हो वाटर का यूज करते हो। क्यों करते हो, पहली बात ये केमिकली स्टेबल है। पहली बात क्या है, केमिकली स्टेबल है। दूसरी बात क्या है, ये हार्मलेस सब्सटेंस, ठीक है। तो रीजन फॉर हार्म हार्मलेस लिखा है ना, सॉरी हार्मलेस लिखा है ना, तो ये हार्मलेस क्या है आपके पास, ठीक है, सब्सटेंस नहीं होता, सस्ता है, इकोनॉमिक है, इजीली अवेलेबल भी आता है। उसके बाद देखो नेक्स्ट आती है हमारे पास स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन। तो हम लोगों ने अभी पढ़ा था आई सी इंजन में, तो ब्रेक स्पेसिफिक कंजम्पशन, ठीक है, ब्रेक स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन, तो बी और इंडिकेटेड स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन, ये हम लोगों ने पढ़ा था आई सी में। तो उसी तरीके से सेम होता है क्या कि हमें अगर क्या करना है भी एक किलोवाट का, एक किलोवाट की हमें क्या करनी है भी, यहाँ पे कह सकता हूँ कि पावर को प्रोड्यूस करना है तो और टाइम कितना है मेरे पास, अगर चौबीस घंटे, चौबीस घंटे में मुझे अगर एक किलोवाट पावर को बनाना है तो उसके लिए मुझे कितना मास फ्लो चाहिए, मतलब कितने क्वांटिटी ऑफ मास चाहिए या फिर एयर चाहिए ताकि हम क्या कर सकें, उसको बना सकें। तो ये होती है हमारे पास, इसको आप लोग बोलते हो S S C. It is the amount of steam, it is the amount of steam required to produce one kilowatt power output. ठीक है, तो इसका ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इससे डायरेक्ट पूछा हुआ है। तो कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ divided by W net K G per kilowatt. इसकी जो यूनिट होती है वो होती है केजी पर किलोवाट। नेक्स्ट देखो हमारे पास जो नेक्स्ट साइकिल आती है वो आती है भी कार्नोट साइकिल। कार्नोट साइकिल आती है। ड्रॉबैक देखते हैं कार्नोट साइकिल की, तो आप देख सकते हो टी एस प्लॉट आपको नजर आ रहा है। इसमें क्या है हमारे पास, ये वन वन से टू, वन से टू क्या हो रहा है अभी, टर्बाइन का एक्सपेंशन हो रहा है, टर्बाइन वर्क हो रहा है। फिर टू से थ्री क्या हो रहा है आपके पास, यहाँ पे कंडेंसर लगा रखा है, क्या लगा रखा है, कंडेंसर लगा रखा है, ताकि टेम्परेचर को क्या कर सके हम लोग, कम कर सकें। और फिर हमारे पास क्या है अभी, four three to four, three to one, three to four हो गया। थ्री टू फोर क्या है अभी, कंप्रेसर लगा रखा है, कंप्रेसर। और फिर four to one, four to one हमने क्या लगा रखा है यहाँ पे, बॉयलर लगा रखा है। ठीक है, क्या लगा रखा है, बॉयलर बना रखा है यहाँ पे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि क्या क्या ड्रॉबैक है। पहली बात तो आप देखो कि कंप्रेशन कहाँ पे हो रहा है, एक वेट कंप्रेशन हो रहा है, और वेट कंप्रेशन का मतलब क्या है, लिक्विड भी जा रहा है उसमें, क्या गैसेस भी जा रही है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है कि दोनों फेस चले जाएं। तो एक तो ड्रॉबैक ये है, ठीक है। और इस टाइप की हीट, इस टाइप के कंप्रेसर को डिजाइन करना भी क्या है, मुश्किल है। तो देखो design and control of partial condenser, partial condenser is difficult. तो कंडेंसर कहाँ लगा था, ये लगा था, ठीक है। और पार्शियल कहने का मतलब क्या है, देखो यहाँ पे भी वेट जोन है, यहाँ पे भी वेट जोन है, तो इसको डिजाइन करना क्या है, बहुत मुश्किल है कि कंडेंसर से जब आपके पास जो ये वर्किंग सब्सटेंस निकलेगा वो क्या हो आपके पास किसमें हो भी कंडेंसर होता है ना, पूरी पूरी तरीके से क्या हो जाती है, लिक्विड बन जाती है, ठीक है। तो ये पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे थ्री पॉइंट पर छोड़ना इम्पॉसिबल सा लग रहा है। उसके सेकंड पॉइंट लिखा है it is difficult it is difficult to design a compressor which handles a mixture of liquid and vapour, ये तो आपको पता है। <coughs> सॉरी, थर्ड पॉइंट क्या है, the work of compressor three to four is having higher value, therefore the next work output reduce हो जाता है। नेक्स्ट वर्क आउटपुट क्या होगा अभी आपके पास, रिड्यूस हो जाएगा। और फोर्थ पॉइंट क्या लिखा है, फोर्थ पॉइंट ये लिखा है the state of the working fluid at the entry of turbine is saturated vapour. आप देख सकते हो टर्बाइन के एंट्री होने पे क्या है अभी, सैचुरेटेड वेपर है, लेकिन जब टर्बाइन से एग्जिट कर रही है तो क्या हो रहा है, वेट रीजन पे जा रही है। क्या जा रही है, वेट रीजन पे जा रही है। अगर ये वेट रीजन पे जाती है इसका मतलब क्या है कि ज़्यादा अमाउंट में क्या होगा हमारे पास मिक्सचर आएगा, और क्या होगा, लिक्विड भी होगा और वेपर भी होगा। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे जो इरोजन के चांसेस हैं टर्बाइन ब्लेड्स के, वो क्या हो सकते हैं, भी इंक्रीज कर सकते हैं।
उसके बाद ये वेरी इंपॉर्टेंट है आपके पास साइकिल, वो होती है रैंकाइन साइकिल। तो रैंकाइन साइकिल से देखते हैं कि हमारे पास कौन कौन से प्रोसेस होते हैं। तो पहला प्रोसेस हमारे पास क्या है अभी, वन से टू है, वन से टू वाला प्रोसेस है। और वन से टू प्रोसेस में क्या है, उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे रिवर्सिबल एडियाबैटिक या आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन, ठीक है। रिवर्सिबल एडियाबैटिक या फिर आप इसको बोलते हो आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन बोलते हो। दूसरा क्या है, टू से थ्री, टू से थ्री थ्री क्या है हमारे पास, कांस्टेंट प्रेशर पर हीट का रिजेक्शन हो रहा है। कांस्टेंट प्रेशर पर हीट का रिजेक्शन कहाँ हो रहा है, कंडेंसर पर हो रहा है। फिर यहाँ पे देखो पंप की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे वाटर को क्या कर रहे हैं, ऊपर लेके जा रहे हैं, तो हमें चाहिए पंप, हमें चाहिए पंप ना कि कंप्रेसर, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे वो हट गया। और four five one, four five one आपको दिखेगा कांस्टेंट प्रेशर पर हीट एडिशन हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारे पास यूनिट है, ये हमारे पास सारी यूनिट है, ये हमारे पास एक बॉयलर यूनिट है, ये हमारे पास क्या है, टरबाइन है, फिर हमने कंडेंसर लगा रखा है ताकि इस सब्सटेंस की हम क्या कर सकें, हीट को निकाल सकें। और ये पंप है जो क्या कर रहा है, प्रेशर बना के फिर से बॉयलर यूनिट पे भेज रहा है। तो आप यहाँ से देख सकते हो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ठीक है। इस तरीके से आपके पास साइकिल चलती है। तो टरबाइन वर्क कितना होगा, टरबाइन वर्क होगा आपके पास H one minus H two, कितना होगा, H one minus H two turbine work. उसी तरीके से सेकंड देखो क्या लिखा है, पंप वर्क। तो पंप वर्क कितना होगा आपके पास, H four minus H three, H four minus H three आपके पास क्या है, पंप वर्क है। और इसको आप क्या लिख सकते हो, इन फॉर्म ऑफ वॉल्यूम लिख सकते हो, स्पेसिफिक वॉल्यूम। तो स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या लिखोगे, V F three P four minus P three, V F three P four minus P three. तो ये जो पी एफ थ्री है, एफ थ्री क्या है अभी, थ्री वाला पॉइंट है, और थ्री वाला क्या है, एंट्री पॉइंट है पंप का। तो थ्री वाला क्या है, एंट्री पॉइंट है पंप का, तो क्या लिखोगे। और पी फोर क्या है आपके पास, हाई प्रेशर है, पी फोर क्या है, हाई प्रेशर है, और पी थ्री क्या है हमारे पास, लो प्रेशर है। तो इसको ऐसे लिख सकते हो आप, V F entry P higher minus P lower, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। और हाई किसका है भी, हाई हमारे पास बॉयलर का प्रेशर, और ये किसका है भी, कंडेंसर का, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हो अगर नेट वर्क निकालना है तो नेट वर्क होता है W T minus W P, और पंप की वैल्यू तो क्या है भी, वाटर है, और वाटर का आप जानते हो जो स्पेसिफिक वॉल्यूम होता है, ठीक है, स्पेसिफिक स्पेसिफिक वॉल्यूम होता है वाटर का, वो काफी छोटा होता है। तो लगभग क्या है, ना के बराबर क्या होता है, पंप का फर्क पड़ने वाला है। बाकी हीट सप्लाई कितनी कर रहे हो आप, एच वन से एच फोर दे रहे हो, कितनी दे रहे हो अभी, पूरी यहाँ से लेके यहाँ तक आप क्या कर रहे हो, हीट की सप्लाई कर रहे हो। और लास्ट क्या है अभी, एफिशिएंसी की बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो आप देखो भी यहाँ पे है ना, अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो रीजन है हमारे पास किस चीज का भी लो एफिशिएंसी होना, किसकी, रैंकाइन साइकिल की विद रेस्पेक्ट टू कार्नो। तो क्या है वो लोग चेक कर लेते हैं, हम लोग उसको चेक कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पे भाई हमारे पास एक साइकिल बनी हुई थी टी एस, इसमें हमने दोनों साइकिल बना दी। एक साइकिल तो हमारे पास कौन सी वाली है, एक साइकिल तो हमारे पास ये वाली है, वन से टू, टू से थ्री, टू से three, three to four, four to five, फिर फाइव टू क्या हो रहा है, वन हो रहा है। ये हमारे पास एक साइकिल है। ये साइकिल तो हमारे पास क्या है, रैंकाइन साइकिल है। दूसरी साइकिल आपको कौन सी दिखाई दे रही है, वन से टू, टू से थ्री डैश, थ्री डैश से फाइव, ठीक है, थ्री डैश से फाइव, फिर क्या हो जाएगा, फाइव से वन हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या है, हमारे पास कार्नोट साइकिल है। क्या है भी, कार्नोट साइकिल है। अब अगर मैं क्या करूँ, यहाँ से यहाँ पे इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर दूँ, लाइन ड्रॉ कर देता हूँ तो क्या होगा हमारे पास, लाइन ड्रॉ करने से क्या होगा, अब आप देख सकते हो जैसे मैंने लाइन ड्रॉ करी तो ये हमारे पास कहलाती है टेम्परेचर, कौन सा है, मीन टेम्परेचर है, mean temperature of heat addition. जिस मीन टेम्परेचर पर आप क्या कर रहे हो, हीट को ऐड कर रहे हो। तो ये मेरे पास क्या है, रैंकाइन का हिस्सा है, रैंकाइन वाला पार्ट है, और ये मेरे पास क्या है, कार्नोट वाला पार्ट है। क्लियर है। तो आप यहाँ से देखोगे, यहाँ से देखोगे जो टी मीन की वैल्यू है, टी मीन की वैल्यू किस में कम है, तो टी मीन देखो यहाँ पे इतना स्पेस छूट रहा है ना, तो इसका मतलब क्या है कि टी मीन की वैल्यू कार्नोट की ज़्यादा है as compare to Rankine, Carnot की ज़्यादा है एज कंपेयर टू रैंकाइन। उसके बाद आप देख सकते हो क्या कि एफिशिएंसी को हम लोग लिखते हैं output upon input, output upon input लिखते हो। आउटपुट क्या है यहाँ पे, डब्ल्यू नेट है, इनपुट क्या है हमारे पास, क्यू सप्लाई है। क्या है हमारे पास, क्यू सप्लाई है, और ये हमारे पास क्यू नेट है, और ये क्या है, क्यू सप्लाई है। और क्यू नेट को क्या लिख सकते हो, Q supply minus Q rejection, और one minus Q R upon Q S, और वन माइनस क्या लिख सकते हो, इस हीट की वैल्यू। इस हीट की वैल्यू क्या है हमारे पास, टी एल डेल्टा एस है, और नीचे क्या लिख रखा है, क्यू एस। ठीक है, तो आप इसको सही कर सकते हो। ठीक है, तो आप इसको सही कर सकते हो। क्यू सप्लाई कितनी हो रही है अभी, T mean into delta S turbine, तो ये टर्बाइन कह रहा हूँ सॉरी, क्या हो हमारे पास एंट्रोपी है तो ये कट जाएगा, और आपके पास क्या बचेगा, आपके पास रिलेशन बचेगा वो ये वाला one minus T L upon T mean. तो यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ से आप ऑब्जर्व कर रहे हो कि अगर टी मीन बढ़ता है, अगर टी मीन बढ़ता है तो एफिशिएंसी भी बढ़ती है। तो इसी वजह से क्या होता है हमारे पास जो एफिशिएंसी है कार्नोट की वो क्या होती है, ज़्यादा होती है। रीजन क्या है कि जो टी मीन टेम्परेचर होता है कार्नोट साइकिल का वो क्या होता है, ज़्यादा होता है as compare to Rankine cycle. तो यहाँ पे यही बात लिखी गई है कि जो नेट वर्क आउटपुट होता है, जो नेट वर्क आउटपुट होता है रैंकाइन के साइकिल के केस में, उसकी जो वैल्यू होती है हाई होती है। उसकी वैल्यू कैसी होती है, हाई होती है, किससे, कार्नोट से। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो एफिशिएंसी होगी हमारे पास इसकी रैंकाइन की वो कार्नोट से ज़्यादा होगी, क्योंकि यहाँ पे जो मीन टेम्परेचर का हीट एडिशन है वो क्या होता है, कार्नोट के लिए क्या होता है, ज़्यादा होता है। इसलिए क्या होती है, जो एफिशिएंसी होती है आपके पास कार्नोट की वो क्या होती है, ज़्यादा होती है। वो कैसी होती है भाई, ज़्यादा होती है। अब यहाँ पे भी ये करना है हमें मेथड लगाने, कौन कौन से ऐसे मेथड है जिससे हम लोग परफॉर्मेंस सुधार सकें किसकी, इस रैंकाइन साइकिल की। तो पहला हमारे पास क्या है, अगर हम बॉयलर प्रेशर को बढ़ा दें, क्या करते हैं, अगर हम बॉयलर प्रेशर को ही बढ़ा दें तो क्या होगा। तो देखो पहले हमारे पास कितना था, पहले हमारे पास इतना चलता था, ये वन दिख रहा है, one two three four five six, ये हमारे पास क्या है, पुरानी वाली साइकिल है। और नई वाली साइकिल क्या है, जब मैंने बॉयलर प्रेशर बढ़ा दिया तो बॉयलर प्रेशर यहाँ पे बढ़ के यहाँ पे पहुँच गया, ये पहुँच गया बॉयलर प्रेशर, तो ये वन डैश मिलेगा, ये हमारे पास टू डैश होगा, फिर ये यहाँ पे ही जाएगा वापस थ्री पर, फिर क्या होगा ये फोर पे रुक के फोर डैश पर रुकेगा, और फिर ये फोर से डैश से कहाँ पे आ जाएगा, फाइव से आ जाएगा। तो जो ये ब्लू वाली साइकिल आपको दिखाई दे रही है, ये कौन सी साइकिल है, ये हमारे पास क्या है, जब हमने क्या बढ़ाया है यहाँ पे बॉयलर प्रेशर को इंक्रीज कर दिया, बॉयलर प्रेशर को हमने क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया है, तो इस वजह से क्या हो रहा है हमारे पास ये चीज़ आपको दिखाई दे रही है। तो अब देखते हैं, ऑब्जर्वेशन देखते हैं कि क्या क्या फर्क पड़ा। सबसे पहले टरबाइन वर्क की बात करते हैं। तो पहले टरबाइन इतना वर्क करना पड़ रहा था, पहले हमें इतना वर्क करना पड़ रहा था, अब हमें कितना वर्क करना मिल रहा है, कितना वर्क मिल रहा है, इतना मिल रहा है, S one minus S two dash मिल रहा है। तो इसका मतलब क्या है, टरबाइन वर्क आपका क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। दूसरी बात क्या है, पंप की बात करते हैं तो पंप क्या है, अभी पहले फोर से थ्री से फोर तक लेके जा रहा था, अब थ्री से फोर डैश लेके जा रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि पंप वर्क हमारा क्या हो गया, बढ़ गया, पंप वर्क हमारा क्या हो गया, बढ़ गया। उसके बाद आप देखो डब्ल्यू नेट की बात करते हैं कि नेट वर्क पे क्या फर्क पड़ा, तो डब्ल्यू टी माइनस का लिखते हो, डब्ल्यू पी लिखते हो, डब्ल्यू टी माइनस का लिखते हो, डब्ल्यू पी लिखते हो, तो डब्ल्यू नेट डब्ल्यू टी बढ़ा और डब्ल्यू पी भी बढ़ा है तो डब्ल्यू नेट बढ़ जाता है। क्यों बढ़ता है, क्योंकि डब्ल्यू पी की वैल्यू क्या होती है, डब्ल्यू टी के कंपेयर में काफी हद तक छोटी होती है। उसके बाद हीट सप्लाई की बात करें तो हीट सप्लाई के बारे में हम कोई बात नहीं कर सकते, हीट सप्लाई के बारे में कोई बात नहीं कर सकते। रिजेक्शन की बात करी जाए तो हीट रिजेक्शन कितनी हो रही है, देखो पहले हो रही थी S two minus S three पर हो रही थी, पहले किस पर हो रही थी, S two minus S three पर हो रही थी, अब किस पर हो रही है, S two dash minus S three पे। तो यहाँ से क्या हुआ हमारे पास रिजेक्शन, जो क्यू का रिजेक्शन है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। उसके बाद T mean temperature of heat addition क्या हो गया, बढ़ गया। भाई पहले इतनी थी वैल्यू और अब क्या हो गया, अब देखो आपके पास ये पूरा फिल हो गया, ये पूरा फिल होने से क्या हो गया, टी मीन की वैल्यू भी बढ़ गई, और टी मीन की वैल्यू बढ़ गई तो उसके बाद क्या हुआ हमारे पास जो एफिशिएंसी भी बढ़ जाएगी। अगर हम बात करें एट पॉइंट जो है ड्राइनेस फ्रैक्शन, तो ड्राइनेस फ्रैक्शन क्या होता है, mass of vapour divided by mass of vapour plus mass of liquid. और यहाँ से आप देखो कि जो एक्स टू डैश की वैल्यू है, जो एक्स टू डैश की वैल्यू क्या है वो छोटी है किससे, एक्स वन से। किससे छोटी है भी हमारे पास एक्स टू से छोटी है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, अगर एक्स टू कम हो गया, अगर हमारे पास ये जो एक्स की वैल्यू है वो अगर घट जाती है तो उसके घटने से क्या होगा, हमारे पास ये जो वेपर है, ये जो वेपर बन रहे थे वो भी कम हो जाएंगे, और अगर वेपर कम हो गए तो जो लिक्विड का फॉर्मेशन होगा वो क्या हो जाता है, यहाँ पे बढ़ जाएगा। और अगर लिक्विड बढ़ गया, अगर लिक्विड बढ़ गया, अभी देखो ना पहले यहाँ पे क्या था, ज़्यादा आपके पास क्या है, एक्स एक्स टू पॉइंट पे हो तो एक्स टू पर पहुंचने पे क्या हो रहा है, आपको क्या दिखाई दे रहा है, आपको ये दिखाई दे रहा है कि ये अभी भी क्या है आपके पास ऑलमोस्ट ड्राई होने की कगार पर है। लेकिन टू डैश पे देखोगे तो टू डैश पे क्या है हमारे पास ये लिक्विड बन चुका है, और लिक्विड बन गया है तो लिक्विड की वजह से क्या होगा, ये आपके टरबाइन के ब्लेड्स पर गिरेंगे, और टरबाइन की ब्लेड्स पर गिरेंगे तो क्या होगा, वहां पे इरोजन को बढ़ा देंगे। क्या कर देंगे, इरोजन को बढ़ा देंगे। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे कह सकते हो कि हमारे पास क्या हो रहा है, जो यहाँ पे कह सकते हैं कि हमारे पास क्या हो रहा है यहाँ पे कि आपके एक्स बढ़ाने से क्या हो रहा है, कम करने से क्या हो रहा है, वेपर कम बन रहे हैं, वेपर कम बनने से क्या हो रहा है, लिक्विड ज़्यादा बन रहा है, जिस वजह से क्या हो रहा है, इरोजन आपके पास ज़्यादा हो रहा है। सेकंड कंडीशन हमारे पास आती है सुपर कूलिंग की, सुपर हीटिंग की, सॉरी हीटिंग की। तो सुपर हीटिंग क्या है, हम लोग अब कहाँ पर लेकर जा रहे हैं, हम लोग लेकर जा रहे हैं सुपर हीटेड रीजन पे। मतलब पहले हम कहाँ पर चलते थे, पहले हम लोग यहाँ पे चलते थे इस तरीके से, one two three four five फिर वन। अब हम क्या कर रहे हैं, हम लोग इसको लेकर जा रहे हैं सुपर हीटेड रीजन तक, मतलब यहाँ पे। तो ये one dash two dash three dash, मतलब थ्री फोर फाइव सिक्स इस तरीके से, सिक्स तो है नहीं वन। या आप देख सकते हो कि एक साइकिल और बनाई, एक पॉइंट और बनाया हमने, one double dash two double dash, ठीक है। फिर क्या हो रहा है अभी इस तरीके से ये आपके पास चल रहा है, दिख रहा है आपको। तो बताओ भी टरबाइन वर्क पर क्या फर्क पड़ा, सुपर हीटिंग से टरबाइन वर्क पर क्या फर्क पड़ा। तो पहले आप रेड वाले देखते हो तो रेड में आपको सिर्फ इतना वर्क मिलता था टरबाइन का, अब कितना मिल रहा है, इतना मिल रहा है। तो टरबाइन वर्क हमारा क्या हो गया, इंक्रीज कर गया, बिल्कुल कर गया। पंप वर्क देखो तीनों केस में सेम है, तो ये तो कॉन्स्टेंट रह गया। डब्ल्यू नेट की वैल्यू क्या होती है, W T minus W P होती है, और डब्ल्यू टी बढ़ाने से क्या हो रहा है, डब्ल्यू नेट आपका बढ़ रहा है, बिल्कुल ठीक है। क्यू सप्लाई की बात करते हैं तो हीट सप्लाई कितनी हो रही है, देखो पहले हम पहले ग्रीन वाली को कितने करते थे, रेड वाली को यहाँ तक करते थे, फिर ब्लू वाले को हम कहाँ तक कर रहे हो, यहाँ तक कर रहे हो, ग्रीन वाली को आप यहाँ तक कर रहे हो। तो मतलब क्या है कि क्यू आपके पास जो सप्लाई है उसकी वैल्यू बढ़ गई। और रिजेक्शन की बात करते हैं तो रिजेक्शन भी देखो क्या हो रहा है, आपकी बात टू डबल डैश से टू थ्री तक जा रहा है, तो ये भी बढ़ गया, ये बढ़ गया। साथ ही साथ क्या हुआ हमारे पास जो टी मीन टेम्परेचर का एडिशन है वो भी क्या हो जाएगा, वो भी बढ़ जाएगा, वो भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हो एफिशिएंसी क्या होगी, यहाँ पे भी बढ़ जाती है, एफिशिएंसी भी क्या होती है, यहाँ से बढ़ जाती है। और ड्राइनेस फ्रैक्शन की बात करें तो ड्राइनेस फ्रैक्शन आप एक्स से शो करते हो, mass of vapour upon mass of vapour plus liquid, ठीक है, जिसमें क्या है एक्स टू डैश की वैल्यू क्या है, ज़्यादा है किसके कंपेयर में, इस एक्स टू में, ठीक है, एक्स टू से ज़्यादा है। तो अगर एक्स ज़्यादा है तो वेपर का फॉर्मेशन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और लिक्विड की वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाएगी। वेपर ज़्यादा तो लिक्विड कम, और लिक्विड के कम होने से क्या होगा, जो इरोजन हो रहा था टर्बाइन ब्लेड का वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्या हो जाएगा भी, कम हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या आ रहा है, रीहीटिंग आ रही है। किसमें आ रहा है रीहीटिंग, हमारे पास अब इसमें आ रहा है वेपर साइकिल में। तो रीहीटिंग का पर्पस क्या है, पहले देखते हैं कि जो प्राइमरी एम क्या है उसका। प्राइमरी एम हमारे पास रीहीटिंग का ये होता है कि हमें जो क्वालिटी है, जो क्वालिटी है मतलब जो एक्स की वैल्यू है, जिसको आप लोग क्या बोलते हो ड्राइनेस फ्रैक्शन, उसकी वैल्यू को हमें क्या करना है, स्ट्रॉन्ग करना है, मतलब इंप्रूव करना है जो टर्बाइन के एग्जिट से निकल रही है। तो इसलिए क्या हम चाहते क्या है, हम लोग ये चाहते हैं कि जो इरोजन हो रहा है वो कम से कम हो। उसके बाद जो थर्ड सेकंड पॉइंट ये लिखा है कि जब हम रीहीटिंग का यूज करते हैं, है ना, with the use of reheating, तो जो नेट वर्क आउटपुट होता है वो बढ़ जाता है। नेट वर्क क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, जिसकी वजह से क्या है, स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, और जो साइज है प्लांट का वो क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। क्या कर जाएगा अभी, डिक्रीज कर जाएगा।
तो आप देख सकते हो इस तरीके से हमारे पास क्या है अभी रीहीटिंग साइकिल होती है, रीहीटिंग साइकिल होती है, ठीक है। ये आपको दिख रहा है अभी कंडेंसर, ये हमारे पास पंप है, ठीक है। कहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो रीहीट में हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी दोबारा से हीट दे रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि हमारे पास एक तरीके से क्या है अभी हीट एक्सचेंजर है, हीट एक्सचेंजर है, ये रीहीट यूनिट है, ठीक है। ये बॉयलर, बॉयलर क्या कर रहा है अभी इस तरीके से इसकी हीट को ले रहा है, और ये हाई प्रेशर टर्बाइन है, ये लो प्रेशर टर्बाइन है, ठीक है। ये कंडेंसर है। तो सारा का सारा कार्यक्रम तो वही है। तो साइकिल बना के देखते हैं रीहीटिंग में क्या हो रहा है। तो रीहीटिंग में क्या हो रहा था अभी वन से टू पर गिरता, तो टू से नीचे नहीं आ रहा, टू से नीचे नहीं आ रहा, दोबारा से इसको हमने हीट अप कर दिया, दोबारा से हीट दे दी, और ये कहाँ पर पहुंच गया, टू से थ्री पर पहुंच गया। फिर थ्री से कहाँ पर आ गया, फोर पे आ गया, फोर से फाइव, फाइव से सिक्स, और सिक्स से फिर सेवन, और इस तरीके से हमारे पास क्या होगी भी साइकिल ये रन करती रहती है। क्लियर है। तो ये हमारे पास क्या है, रीहीटिंग का काम होता है। तो आप देख सकते हो हमें इंटरमीडिएट प्रेशर निकालना है या फिर रीहीटर प्रेशर, वो क्या होता है बीस से पच्चीस परसेंट होता है। किससे, बॉयलर प्रेशर के बीस से पच्चीस परसेंट ही होता है। ये हमारे पास बॉयलर है, ये हमारे पास कंडेंसर है, ठीक। और यहाँ पे देखो एक टर्बो टर्बाइन यहाँ पे मिल रहा है टी वन, एक डब्ल्यू टी टू यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखो इतना हीट एडिशन पहले कर रहे थे, इतना हीट एडिशन आप यहाँ पे भी कर रहे हो। तो यहाँ पे आप चेक करो क्या कि स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन है ना, स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन की वैल्यू क्या हो गई, डिक्रीज कर गई। क्यों डिक्रीज कर गई, क्योंकि अब आपके पास जो डब्ल्यू नेट है उसकी वैल्यू क्या कर गई, बढ़ गई। तो डब्ल्यू टी डब्ल्यू टी क्या होगा, W T one plus W T two, और ये वैल्यू क्या हो जाएगी आपके पास, ये हो जाएगी, ठीक है। और क्या है जो हमारे पास जो ये पंप वर्क है वो क्या रहने वाला है, कॉन्स्टेंट रहने वाला है। देखो इसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ा, वो तो अब भी पाँच और छः के बीच में, तो अभी भी पाँच और छः के बीच में ही रहेगा, अभी भी क्या रहेगा, पाँच और छः के बीच में रहेगा। उसके बाद आप देख सकते हो डब्ल्यू नेट, डब्ल्यू नेट पे क्या फर्क पड़ेगा, डब्ल्यू नेट पे W T minus W P, W T minus W P हो जाएगा। और हीट सप्लाई क्या हो रही है यहाँ पे, बढ़ रही है, कितनी बढ़ रही है देखो वन से सिक्स, वन से सिक्स पॉइंट तक बढ़ाई गई, प्लस एस थ्री से एस टू के लिए भी हमें क्या चाहिए यहाँ पे, हीट अप चाहिए, हीट चाहिए। तो ये हमारे पास क्या है, इसके कह सकते हैं इसका हमारे पास रिजल्ट आया है पूरा का पूरा। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है रीजनरेशन। थोड़ा सा और रह गया, पाँच बजे तक क्लास में खत्म कर दूंगा, ठीक है। पाँच बजे तक मैं इसको फिनिश करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो रीजनरेशन क्या होता है, रीजनरेशन, तो इसमें क्या हो रहा है देखो, चलते कहाँ से हम लोग, यहीं से चलते हैं वापस। सपोज करो यहाँ से उन्होंने चलना स्टार्ट किया, ठीक है, वन पॉइंट से, तो टरबाइन पे गया, तो टरबाइन पे क्या होता है, स्टीम क्या होती है आपकी, एक्सपेंड करती है। तो सपोज करो क्या हुआ, इस वन से इस वन से हमने क्या किया, वाई के जी क्या कर ली, स्टीम को एक्सट्रैक्ट कर लिया। क्या कर लिया, एक्सट्रैक्ट कर लिया। इसको आप लोग किस नाम से जानते हो, आप लोग जानते हो ब्लीडिंग के नाम से।
तो आप लोग जानते हो किसके नाम से, ब्लीडिंग के नाम से आप लोग जानते हो। तो क्या हो रहा है अभी वन से वन से जो हमारे पास जैसे टरबाइन पे एग्जिस्ट होता तो हमने क्या कर दी यहाँ से कुछ एयर, मतलब कह सकता हूँ कि कुछ हमने क्या कर दिया भाई यहाँ से अपनी स्टीम जो थी वो निकाल दी, और क्या हुआ बची हुई वन माइनस वाई के जी क्या हो गई भाई इस तरीके से वो सेकंड वाली टरबाइन पे जा गिरी। तो सेकंड वाली पर गिरेगी तो यहाँ पे एक्सपेंड हो गया, यहाँ पे एक्सपेंड होगा, और यहाँ पे क्या है कंडेंसर लगा हुआ है, कंडेंसर यूनिट है, तो कंडेंसर की वजह से क्या होगा टेम्परेचर गिरेगा, टेम्परेचर गिरने से क्या होगा आपके पास ये पंप यूनिट आ जाएगी, और पंप क्या करेगा अभी प्रेशर राइज करेगा, तो प्रेशर राइज करेगा तो किसमें भेजेगा ये ओपन फीड वाटर में के थ्रू क्या होगा पास होगा। तो आप देख सकते हो वाई के जी क्या हो गया भाई यहाँ पे आ चुका है वाई के जी, और यहाँ पे कितना आ गया आपके पास वन माइनस वाई के जी आ गया है। और ये पॉइंट कौन सा है भी हमारे पास सिक्स वाला पॉइंट है, ये कौन सा पॉइंट है सिक्स वाला पॉइंट है। उसके बाद आपने एक पंप और लगाया और फिर ये फिर से बॉयलर यूनिट पर चलता रहेगा। तो इस तरीके से हमारे पास जो साइकिल बनी हुई है ये रन करती रहती है। तो अगर आप देखो ओपन फीड वाटर को देखते हैं तो इससे क्या होगा हमारे पास भाई कितना एंटर कर रहा था फाइव पॉइंट पे एंटर कर रहा था वन माइनस वाई के जी, ठीक है। इसकी एंथैल्पी कितनी होगी एच फाइव होगी। यहाँ पे वाई के जी एंटर कर रहा है, एंथैल्पी कितनी है एच टू है, और यहाँ पे क्या हो रहा है आपके पास वन के जी मतलब सिक्स पॉइंट है, और यहाँ पे एंथैल्पी कितनी है सिक्स है। तो अगर मैं इसको इस तरीके से बनाना चाहूँ, इस वाली फिगर को ही हम लोग इस तरीके से भी बना सकते हैं जो आपको दिखाई दे रही है ये वाली फिगर, दो एंटर कर रहे हैं और एक निकल रहा है, दो एंटर कर रहे हैं और एक निकल रहा है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्या है अभी इंडिविजुअल का मास है, तो M two plus M three, M two plus M five किसके इक्वल हो जाएगा एम सिक्स के इक्वल हो जाएगा। और इस एम टू को हम क्या कर सकते हैं एच टू से मल्टीप्लाई, एच फाइव से मल्टीप्लाई, एच सिक्स से मल्टीप्लाई, और एच टू की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, सॉरी एम टू एच की वैल्यू कितनी थी वाई, और एम फाइव एच फाइव की वैल्यू कितनी है वन माइनस वाई, और ये हमारे पास कितना हो जाता है सिक्स। तो ये हमारे पास क्या है रिजल्ट है, ये हमारे पास क्या है रिजल्ट है, आपको ध्यान रखना है, वैसे पूछता नहीं है, ठीक है, पूछता नहीं है इतना। तो ये आपके पास क्या है भी टी एस प्लॉट है, टी एस प्लॉट है किसका, इसका रीहीटर वाले का। तो देखो टरबाइन है वन से टू, डायरेक्ट क्या हुआ टू पर आई, और आपने देखा कि टू पॉइंट पे क्या हुआ वाई के जी की स्टीम यहाँ से खींच ली, तो वाई के जी खींच ली तो कितनी बच गई आपके पास वन माइनस वाई के जी बच गई। फिर ये one minus Y K G condenser unit पे जाएगी फोर, फिर क्या होगा फोर से आपके पास ये इस तरीके से क्या होगा पंप पे जाएगा, फाइनली कहाँ पहुंचेगा वन पे पहुंचेगा। तो क्या होगा अभी सिक्स पॉइंट पर क्या होगा कि वाई के जी इधर से आ रहा है, इधर से वन माइनस वाई के जी आ रही है, तो क्या होगा दोनों ऐड होके क्या हो जाएंगे फिर से ये वन के जी बन जाएंगे। क्लियर क्लियर अभी। तो आप देख सकते हो टरबाइन वर्क की बात करते हैं तो यहाँ से देखो टरबाइन वर्क कितना है, पहला टरबाइन तो ये है, दूसरी ये है, तो W T one plus W T two यही होगा, one into H one minus H two पहला वाला, दूसरा वाला क्या है one minus Y into H two minus H three, one minus Y into H two minus H three ये होगा। डब्ल्यू पी की बात करते हैं पंप वर्क, पंप वर्क कितना हो जाएगा अब हमारे पास फोर टू फाइव और सिक्स टू सेवन, तो फोर टू फाइव और सिक्स टू सेवन बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। और आप देखो उसके बाद उसके बाद आप देखो क्यू सप्लाई, तो क्यू सप्लाई कितनी कर रहे हो आप, आप कर रहे हो भी यहाँ से लेके इतनी सप्लाई कर रहे हो भी, कितनी सप्लाई कर रहे हो आप देखो इसको, ये जो सेवन पॉइंट दिख रहा है इस तरीके से वन पॉइंट तक ही सप्लाई हो रही है, ठीक है, यही तो सप्लाई हो रही है। तो ये कितनी है अभी H one minus H seven.
क्लियर है। तो यहाँ पे आप देखो क्या है हमारे पास, जो ओपन या फिर डायरेक्ट कॉन्टेक्ट टाइप क्या होता है हमारे पास, फीड वाटर हीटर होता है, ठीक है। तो ये कहाँ पे लगाते हैं तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इस तरीके से लगा हुआ है, यहाँ पे देखो एक ओपन फीड हीटर यहाँ पे लगा हुआ है, एक यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। तो कहीं भी लगा सकते हो मतलब। तो ये हमारे पास क्या है भी इस तरीके से हम लोग और अगर थोड़ा सा बड़ा देखें तो इस तरीके से हो सकता है काम, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो रही थी, हमने क्या करनी शुरू कर दी भी, देखो टू पॉइंट पे आपने एक्स वन निकाल दी, फिर थ्री पर पहुंचे तो एक्स टू वैल्यू हो गई, फिर फोर पर पहुंचे तो आपके पास कितनी होगी, one minus X one minus X two K G आपके पास हो गई। और यहाँ से आप देख रहे हो कि आपने डब्ल्यू पी इसको दे रखा है, पंप वर्क आपने इसको कंटिन्यूसली दे रखा है, ठीक है। तो ये क्या है भी हमने क्या कर दिया, इसको बोलते हैं ब्लीडिंग प्रोसेस। क्या बोलते हैं, ब्लीडिंग प्रोसेस बोलते हैं। सो it is basically, बात किसकी हो रही है, ओपन फीड वाटर हीटर की बात हो रही है। तो क्या है भी, it is basically a mixing chamber. क्या है भी, ये हमारे पास एक मिक्सिंग चैम्बर होता है जहाँ पे हाई टेम्परेचर होता है स्टीम का, वो मिक्स करते हैं किससे, फीड वाटर से आप क्या करते हो, मिक्स करते हो, जिसकी वजह से क्या होता है वहाँ पे हमेशा क्या होगी, एनर्जी का लॉस होता है। क्या होता है, एनर्जी का लॉस होता है मिक्सिंग की वजह से, इसलिए हम क्या करते हैं भी उसको हमेशा मिक्स रखते हैं। At equal pressure not prefer nowadays, मतलब अब तो प्रीफर नहीं करते हैं, ठीक है। और आपके पास जो पंप रिक्वायर्ड है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है along with the loss of energy, ठीक। तो आप इसको देख सकते हो, ठीक है, वही काम है इसका। उसके बाद देखो क्लोज वाला भी आता है हमारे पास, क्लोज वाला भी होता है। तो क्लोज वाले में भी क्या है हमारे पास, सेम ही चीज़ है। क्या है हमारे पास, सेम ही चीज़ है, बस क्या है आप देखो टरबाइन का एक हिस्सा आपके पास एक्स के जी जा रहा है, एक पे क्या जा रहा है वन माइनस एक्स के जी जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे कंडेंसर यूनिट, यहाँ पे पंप लगा रखा है और यहाँ पे हमारे लगा रखा है क्लोज फीड वाटर हीटर। ये हमारे पास वो है, इससे पास करोगे तो आपके पास क्या होगा, पूरी तरीके से साइकिल ये रन करती रहती है। तो इतना पूछता नहीं है आपसे, फिर भी मैंने बता दिया। तो ये आप देख सकते हो आपके पास क्या है, फिगर है एस प्लॉट की। तो यहाँ पे देखो क्लोज वाले का देखते हैं, तो इन these क्या होता है भी, इनमें क्या होता है हमारे पास, जो भी मैं देख रहा था वो देख रहा था कि जो हीट ट्रांसफर होता है वो क्या होता है, एक्सट्रैक्ट, तो यार डॉट बोल रहे हैं, ठीक है। चलो, क्या जो हीट का जो होती है, हीट जो ट्रांसफर होती है from extracted steam to feed water, तो एक्सट्रैक्टेड स्टीम से क्या हो रही है, फीड वाटर की तरफ क्या हो रही है आपके पास, ये ट्रांसफर हो रही है विदाउट मिक्सिंग टेक प्लेस। यहाँ पे कोई भी मिक्सिंग वगैरह क्या होती है भी यहाँ पे हैपन नहीं होता है, तो कोई भी मिक्सिंग वगैरह आपके पास यहाँ पे नहीं होती है, ठीक है। तो in this feed water heater में क्या होता है, दो स्ट्रीम क्या होती है, दो स्ट्रीम कभी भी मिक्स नहीं करेंगी और they can be kept as different pressure, उनको क्या रखते हैं, अलग प्रेशर पे हम लोग रखते हैं। तो देख सकते हो आपके पास क्या है, जो एनर्जी इनपुट है वो क्या है, एनर्जी आउट है, किस केस में, इस केस में, ठीक है। तो ये हमारे पास इन है और यहाँ से आपके पास ये रिलेशन निकल के आता है। तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, not so important.
ठीक है, not so important, तो इतनी टेंशन नहीं लेनी है। बाकी ये pdf आपको मिल जाएगी तो आप इसको कवर कर सकते हो, ठीक है। आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हो, कोई इतनी बड़ी वाली बात नहीं है। तो आज का हमारा सेशन भी इतना ही रहेगा। तो हमारे पास क्या हो गया, पावर प्लांट का ये लेक्चर टू हो गया। तो हमारे पास जो डेली क्लास रहेगी वो चार बजे रहेगी। और देखो मैं यूपी से बिलोंग करता हूँ, यूपी में मुरादाबाद से बिलोंग करता हूँ। और क्या है, यूपी में अभी क्या चल रहा है, अभी योगी जी ने क्या कर दिया, दो दिन के लिए, दो दिन के लिए क्या कर दिया, यहाँ पे लॉकडाउन कर दिया। दो दिन के लिए क्या कर दिया, लॉकडाउन कर दिया, मतलब कल और परसों। तो जब लॉकडाउन हो गया है तो मैं ऑफिस में आ नहीं पाऊंगा, ऑफिस में आ नहीं पाऊंगा तो मैं क्लास नहीं ले पाऊंगा, ठीक है, मैं क्लास नहीं ले पाऊंगा। तो दो दिन आपका ऑफ रहेगा, तो कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा रिलैक्स हो जाइए, ठीक है, और बाकी अपना रिविजन कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमारी मुलाकात होगी मंडे को। अब हमारी क्या होगी मुलाकात, मंडे को होगी। तो मंडे को हम क्या करेंगे, सबसे पहले मिलेंगे सुबह नौ बजे। कितने बजे मिलेंगे, सुबह नौ बजे। तो हम सुबह नौ बजे मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, किसके, पावर प्लांट के, पावर प्लांट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और फिर शाम को मिलेंगे मंडे को ही चार बजे से, ठीक है। तो चलो कोई बात नहीं, मैं क्लास एडजस्ट कर लूंगा जैसा भी मुझे लगता है, उसके अकॉर्डिंग हम क्लास भी एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो मिलते हैं, thank you.